Hello everyone, welcome back to my channel innovation skills India. दोस्तों, आज मैं फिर से english से शॉर्ट स्टोरी लेकर के उपस्थित हूँ और इस english story का हम लोग english टू हिंदी ट्रांसलेट देखेंगे। ओके, और मैं ऐसा करता हूँ कि डेली इस प्रकार के शॉर्ट english story के ट्रांसलेशन से प्रैक्टिस से आप अपने english लैंग्वेज को, english speaking को इम्प्रूव ला सकते हैं। Okay, so without waste to time let's get start the video and let's see what's in the story. Story का शीर्षक यह है टाइटल dick an actor, ठीक है, डिक एक अभिनेता, ठीक है, डिक एक अभिनेता। Okay, Dick was an actor, Dick थे एक अभिनेता, ठीक है, डिक एक अभिनेता थे। He was brilliant, वह थे, he was वह थे ब्रिलियंट यानी कि प्रतिभाशाली, ठीक है। He had a strange character, उसके थे स्ट्रेंज यानी कि विचित्र, कैरेक्टर का मतलब था चरित्र, ठीक है, उनका चरित्र विचित्र था। He had a strange character, उनका चरित्र विचित्र था। He insisted, he insisted on realism, ठीक है, इंसिस्टेड का मतलब होता है कि जोर देना, ठीक है, उन्होंने जोर दिया ऑन रियलिज्म, ऑन रियलिज्म यानी कि यथार्थवाद पर, ठीक है, उसने यथार्थवाद पर जोर दिया। He was a headache, ध्यान दीजिएगा, एच का मतलब होता है दर्द, हेड का मतलब होता है सिर, यानी कि सिर दर्द, ठीक है। He was a headache मतलब उनको था, सॉरी वे थे आ, सिर दर्द टू his manager, अपने मैनेजर के लिए, ठीक है, यानी कि वे सिर दर्द थे अपने मैनेजर के लिए। ए ड्रामा वाज प्लेड, एक नाटक खेला गया। ए ड्रामा वाज प्लेड, एक नाटक खेला गया। The first was drinking skin scene, ठीक है, यानी कि पहला था ड्रिंकिंग सीन यानी कि शराब पीने का सीन, ठीक है, पहला था शराब पीने का scene. Water was provided in cup, ठीक है, पानी कप में उपलब्ध कराया गया, ठीक है, प्रदान की गई या फिर उपलब्ध कराया गया। Okay, Dick insisted on liquor, ध्यान दीजिएगा, इंसिस्टेड का मतलब मैंने बताया कि जोर दिया गया, यानी कि डिक ने जोर दिया ऑन लिक्वर यानी कि शराब पर, ठीक है, डिक ने शराब पर जोर दिया। द मैनेजर हैड ब्रॉट, ध्यान दीजिएगा, ब्रिंग का मतलब तो लाना होता है और ब्रॉट जो है यानी कि लाया, ठीक है, ठीक है, मैनेजर ने लाया था, ए, लाया था बोतल ऑफ लिक्वर, ठीक है, यानी कि शराब की बोतल, ठीक है, मैनेजर शराब की बोतल लाया था। Okay, the second scene was fighting scene, ठीक है, दूसरा सीन था फाइटिंग सीन यानी कि लड़ाई झगड़े की सीन, ठीक है, दूसरा सीन लड़ाई झगड़े की सीन थी। He insisted on real words, ध्यान दीजिएगा, ही इंसिस्टेड यानी कि वह उन्होंने जोर दिया ऑन रियल स्वॉर्ड, ध्यान दीजिएगा, S W O R D S, swords का मतलब होता है आपका तलवार, ठीक है, यानी कि उन्होंने उन्होंने असली तलवार पर, रियल स्वॉर्ड्स असली तलवार पर जोर दिया, ठीक है। स्टील स्वॉर्ड्स यानी कि स्टील के तलवारों को वेयर प्रोवाइडेड यानी कि प्रदान किए गई, स्टील की तलवार प्रदान की गई, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है।
The third scene was one in which, ठीक है, तीसरा सीन था वन इन विच जिसमें से, ठीक है, तीसरा सीन वो था जिसमें the hero was drinking poison, hero was drinking P रहा था पॉइजन यानी कि जहर, ठीक है, hero was drinking poison, hero जहर पी रहा था। Okay, the manager had real poison, ध्यान दीजिएगा हैड का मतलब क्या होता है कि पास था, जिस प्रकार हैव का मतलब पास है का होता है, ठीक उसी प्रकार हैड का मतलब क्या है कि पास था। द मैनेजर हैड, मैनेजर के पास था रियल पॉइजन यानी कि असली जहर, ठीक है, मैनेजर के पास असली जहर था। The actor was in fix, actor था इन फिक्स यानी कि मुश्किल में, अभिनेता मुश्किल में था। ओके, ही रियलाइज्ड, उसे एहसास हुआ हिज मिस्टेक्स अपनी गलती, ठीक है, उसे अपनी गलती एहसास हुई। ही रियलाइज्ड, उन्हें यह एहसास हुआ the importance of practically in life, ध्यान दीजिएगा जीवन में, इन लाइफ जीवन में इम्पोर्टेंस ऑफ प्रैक्टिकली, ठीक है, यानी कि व्यवहारिकता का महत्व, व्यवहारिकता के महत्व का एहसास हुआ उनको, ठीक है, यानी कि ही रियलाइज हिज मिस्टेक, उनको अपनी गलती एहसास हुई। ही रियलाइज, उनको यह एहसास हुआ the importance of practical in life, जीवन में व्यवहारिकता के महत्व। ओके, ही प्रॉमिस्ड, उन्होंने प्रॉमिस किया, वादा किया to be sensible in future, ठीक है, भविष्य में सेंसिबल होने की यानी कि समझदार बनने की, ठीक है, टू बी बनने, सेंसिबल यानी कि समझदार, इन फ्यूचर भविष्य में। ओके, यानी कि उन्होंने वादा किया, ही प्रॉमिस्ड उन्होंने वादा किया टू बी सेंसिबल समझदार बनने की, इन फ्यूचर भविष्य में। ओके, अब इस स्टोरी का मोरल क्या है, नैतिकता यानी कि आपको शिक्षा क्या मिलती है, शिक्षा क्या है इस स्टोरी से, आइए देखते हैं इसको। प्रैक्टिकली इन लाइफ, ठीक है, जीवन में व्यवहारिकता, प्रैक्टिकली इन लाइफ जीवन में व्यवहारिकता इज़ इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण है, ठीक है, यानी कि जीवन में व्यवहारिकता बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। सो इसी के साथ ये स्टोरी आपका समाप्त होती है। मिलते हैं ऐसे किसी शानदार स्टोरी के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, बहुत सारा प्यार, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।